आनीद का सादा करें एक खाब दें एक खाब लें करें एक खाब देने खुशियों के खादिर ने सारे जग से लड़े जावा प्यारा में प्यार तुम कितना करते हो हाई गाई वेलकम बेक तु माइ अनादर वीडियो तो गाईस सबसे पहले आप लोगों को हैपी देवाली तो गाईस टैटल देखके आप लोगों को बान पढ़ गया यह मेंक अप लोग है देवाली मेक अप लोग जो कि मैंने बहुत जादा सिंपल और एजी करने की कोश्च बहुत जादा सिंपल है और थोड़ा सा ग्लोइंग भी है जो कि मुझे काफी अच्छा लग रहा है आप लोगों कैसे लगा आप मुझे कमेंट करें जरू बताएगा ठीक है तो मैं चली वीडियो स्टार्ट करों से पहले आप लोगों से चोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप लुक्त मेरे चैनल पर पहली बार आएगे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गा और लुटिए अपना इसकिन केर रूटीन तो इसके लिए यहां पे लिया है फेस को क्लीन करने के बाद टोनर ले रही हूं टोनर है मे अपना इसके बाद आपका स्किन का पी-एच लेबल बैलेंस रहता है और आपकी स्किन और जादा मुश्राइजिंग लगती है और सबस्क्राइजिए बात इसमें यह है कि जब इसमें हाइलोरोनिक ऐसे सीरम है उससे आपकी स्किन में एक ग्लोइंग सा एफेक्ट आता है यहाँ बात यहाँ पर लिया है यह वाव का है यह भी हाइलोरोनिक ऐसे सीरम वाला यह सीरम है मेरा फेस सीरम तो इसको मैं यूज़ कर रही हूं गाइस हाइस आपकी स्किन बहुत स्मूध एंड थोड़ी से सफफल बनती है और बहुत मॉश्राइजिंग रहती है आपकी स् सीरम है यह फेस सीरम मुझे काफी अच्छा लगा कुछ टाइम उसकर रही हूं रिव्यू आपको बहुत जल देने वाली हूं अब यहाँ पर मॉश्राइजर यूज़ कर रही है इसके लिए मामा आर्ट का ओईल फ्री मॉश्राइजर लिया है यह बी काफी अच्छा है गा मामा अर्थ का यह है अंडर आई क्रीम है और यह डाक सकल के लिए है जिसको मैंने फिल हाल यूज़ करना स्टार किया है जस्त मैंने अभी शायद जब यूज़ कर रही है तो देखती हूं दिरे-दिरे क्या इसका रिजल्ट आता है तो आपके संग रिव्यू जरू सायर कर इसके बाद में यहां पर लगाने वाली हूं लिबाम के लिए मैंने लापी लिया है और यह वाइटनिंग या ब्राइटनिंग वाला कुछ लिबाम है फ्रूट लिबाम है और इसे मुझे बायोटिक का लिबाम काफी अच्छे लगते हैं से पहले मैंने यूज़ किया वह एकमा प्लेंट का प्राइमर है जरूरी आपकी एक के लिए इसे में ऐसके स्मूध बन जाती है इसे हो जाती है चाब में सके अब आठ़ उख़ा क़रना ब्रूर्ट अनियुक्र मेले कि मेट्फ को सब्सक्तर टार करके है और मैं फांड व्सकम बॉक्स में आप लोगों को सबको लिंक डाल दूगी और करके लगाने के बाद मैं इसको ब्योटी ब्लेंडर के साथ ब्लेंड कर रही हूं डैप ब्योटी ब्लेंडर है और यह मेरी स्किन टोन के जैसा ही है और काफी अच्छा फाउंडेशन लगता है बिल्कुल भी केकी नह बनागे था यह नूली लॉँच हूआ था तब इसी तरीके से था बट मुझे सका इस पैशला बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा गाई बट मुझे पामप अला भी तक मैंने यूज नहीं कि लोगी तो आपको बताऊंगी ठीक है अच्छा ब्लैंड हो गया इसके बाद मै यूज किया हुआ है तो वह भी बहुत अच्छा है हलके भुलके आपके मेकप के लिए फिर इसको ब्लेंड कर दूंगी मैंने नोस का फिंगर से ब्लेंड किया हुआ है ब्लेंड करने के साथ आप देख सकते हो कि मेरा जो फेस है वो कितने इच्छे से थोड़ा स्लिम लग रह इसके लिए मैंने यह जो लूस पाउडर है मैंने लिया था लोकल मार्केट से यह ओनलाइन नहीं मंगाया है और इसका नाम भी मुझे कुछ याद नहीं है मिलोना करके कुछ है इसका तो रिव्यू दे दूंगी मैं अगर मुझे लगेगा कही मार्केट में दिखेगा तो नह अर्स मैंने लूस पूरे फेस पर सैटिंग कर लिए एंड तो राइस के नीचे लगा द overall कर रही हूं हैना तो मतल Judith bronzer कर रही हूं तो व्हान से बेंड़ी है अम्सेकर ने के बरस यह निस्तिक साथ कर ने के रही हूं जैसे हमनी कि उ सपक्ष्थ न शपवात क्रोंद कर ने अगर आपको बहुत थोड़ा चाहिए तो थोड़ा कर सकते हो बट मेरा बहुत जादा चबी फेस है तो मुझे थोड़े सी जादा वाला कॉंटरिंग लगता है अब बलश लगा रही हूं तो बलश के लिए इस कलर को पिक करने के साथ में स्माइल करते हुए थोड़ा बलश और बलश आप देखी सकते हो कि बलश अच्छा लगता है नैच्रल बलश रखो बहुत जाता ओवर नहीं रखना चाहिए बलश को बहुत नैच्रल लखना चाहिए अब मैं अपना जो आउटर लगाया था उसको क्लीन कर लूँगी अब मैं अपनी आइब्रो फिल कर रही हिलरी रोडा का आईशेडव पैलेट है शेड नमबर है ठीक है तो यह मैं यूज कर रही हूं यहां पर मैं थोड़ा सा ब्लेक कलर यूज करती हूं अपने आइब्रो को फिल करने के लिए क्योंकि मेरी जो आइब्रो है उस पर जब मैं ब्राउन लगाती हूं तो बहुत औ अब मैं हाइलाटर भी लगा रही हूं साथी साथ मैंने लगा लिए कोई भी यूज कर सकते हूं अब यहां पर प्रेशेड को पीक कर रही हूं जो कि लाइट ग्रे हैं और में ब्लावज आप देखि रहे हो तो और शाइनिंग में ब्लू ब्लेक वाला है तो मैं बहुत ज् इस ग्रेड को लेने के बाद मैं ब्लेक कर ले रही हूं फ़्लेक तो अपने आउटर वी पर हलका हल्का सा वी बनाएंगे जीसे आप अभी वीडियो में देख रहे हैं जूस ऐसे ही बनाना ठीक है ऐसे किया है और ब्लैंडिंग बहुत अच्छा से कियेगा मैं हर बार बोल आप कोई भी हाइलाइटर ले जी कोई भी हाइलाइटर जो भी आपके पास अविलेवल हो लेजी लिकुड बाला है बहुत जी पूरी पे लगा लिए पूरी ऐलीड पे इस लाइटर को लगाना है हलका सा जो ग्रेवाला आपका ब्रश था ना जिससे अपने ग्रेव कलर लगाया था उससे पूरा हलका हलका ब्लेंड कर देंगे थोड़ा सटल लगेगा बहुत अच्छ से ठीक है अच्छा आप में एक ब्लेक आईशेडो ले रही हूं और उसको मैं लाइनर की तरफ प्लेस क आप मेरे आइस लेश्ट को देख रहे हैं तो मुझे काफी अच्छा लगा एं बहुत अच्छा वियह गाईज मैं रिव्यू देऊंगी बहुत जल्दी मैंने बहुत सारा सामन मंगाया है और रिवियू का मुझे बिल्कुल टाइम नहीं अभी वीडियो का बिल्कुल तो यह voice over share कर रही हूँ बट हाँ ठीक है कोई नहीं हम आगे दे देंगे ठीक है अच्छा आप मैं lashes को कर रही हूँ उसके बाद आप मेरे lashes देखी सकते हो कितना volume है इन lashes में तो mascara बिलकुल must है वे guys use कीजेगा ठीक है मैं लिंक आपको दे दूँगी काजल काजल के लिए मैंने यह लिया है स्टेक वकी का काजल है यह आई लव यू टू वाला है शायद तो इसको मैं लगाऊंगी अपर वाटर लाइन पे और लोवर वाटर लाइन पे दोनों पे लगा लेंगे और बहुत थेन लगाया है बहुत मोटा नहीं आपको जैसा लगाना हो आप ऐसा लगाएगा जो भी आपके उपर सूट करता हो आपके आई के उपर और इसके बाद मैं हाईलाटर ले रही हूँ यह मेरा है Miss Rose का हाईलाटर है यह मैंने लिया था मीशो से लिया था मैंने review भी डाला हुआ है इसका आप देख लीजिएगा तो बस यह देखिए मैंने face पे लगा लिया है जो कि मुझे glow बहुत पसंद है highlighter लगाना बहुत पसंद है तो मैंने अपने पूरे face पे लगा लिया है ठीक है इसके बाद में यहां यूज़ कर रही हूँ ठीक है sweating की problem भी नहीं आती है इसके बाद में लिप्स्टिक लगा रही हूँ इसके लिए मैंने यह पर लिया है यह मेरी my glam की लिप्स्टिक है और share number बहुत जादा प्यारा है और मेरे साथ पता नहीं क्यों आज ऐसा हुआ कि जब मैं इस लिप्स्टिक को लगा रही थी तो dość मैंने झाल नहीं कुंग है पर लिप्स्टिक के रहे है और में दो कि एक लास लिप्स्거든 के साथ है तो आहाँ मुझे बता इस लिप्स्टिक लगा ही थी वह जाए है ا््soon潮 की और वाला है यह लिए और परहें डीगना है नहीं मुझे तो आप बताईएगा मुझे कौन से लिप्टिक जादा अच्छी है तो यह मेरा लोग कंप्रीट हो गया है एंड यह मेरा माथा पट्टी देख रहे हो ना यह मीशो की है साड़ी मीशो की है एंड जो एलरी मेरी मेरी लोकल मार्केट की है मेरी जो वॉच है यह नॉइस की क्योंकि मैंने इस लुक को बहुत सिंपल सा करने की कोशिश की है जो की बहुत इजीली हो जाएगा एंड जहां पर मैंने आईशड़ो के लिए ग्रे कलर यूज किया है तो आपका जो भी आउफिट कलर हो आप उस कलर के साथ अपना आई लू क्रेट कर सकते हो एंड जहां आपका लूग कंप्लीट हो जाएगा अगर आप अनमेरिट हैं तो आप न्यूड लिप्स्टिक यूज कीजिए अगर मेरिट है तो थोड़ा सा ब्राइट कलर यूज कर लेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा तो बस यही था मेरा आज का लूप तो आपनों को अच्छा और मेरी तरब से आप लोगों को दिवाली की बहुत सारी शुब काम ना है